राजेश, लेकिन आपसे मैं समझना चाहती हूं कि Ukraine में इस समय जमीन की स्थिति क्या है। अगर यूनाइटेड नेशंस अपनी तरफ से आंकड़ा जारी करके कहता है कि ढाई हजार के करीब लोग मारियोपोल में मारे गए हैं, अगर Ukraine की तरफ से बार बार ये डर जताया जाता है कि देखिए हमारे शहर के शहर आग के हवाले किए जा रहे हैं, हम क्या करें, तो इस समय की स्थिति समझाइए और Kyiv में किस तरह का एक्शन आप देख रहे हैं वो भी बताएं।
देखिए, इस वक्त सारी निगाहें ब्रसेल्स के ऊपर हैं, बेल्जियम की राजधानी, जो नेटो का हेडक्वार्टर है और जहां कुछ ही समय बाद नेटो देशों की मीटिंग शुरू होनी है, जिसमें Joe Biden, जो कि अमेरिका के राष्ट्रपति हैं, वो शामिल होंगे। इसके अलावा इंटरेस्टिंग बात यह है कि खबर आई है कि जो Ukraine के राष्ट्रपति हैं Zelensky, वो भी वर्चुअली उस मीटिंग मीटिंग में शामिल होंगे। Ukraine नेटो का हिस्सा नहीं है, लेकिन वो इस मीटिंग में शामिल होंगे। कारण ये है कि इस मीटिंग का जो मेन मुद्दा है वो रहेगा नेटो का डिफेंसिव पोस्चर और Ukraine के बारे में नेटो क्या कर सकता है आगे फ्यूचर में, उसकी रणनीति। पोस्चर के बारे में बता दूं, अभी जो देश हैं, खासकर बाल्टिक नेशंस हैं, लाटविया, लिथुआनिया, एस्टोनिया और पोलैंड, ये चार देश लगातार ये डिमांड कर रहे हैं कि वहां पे जो सिक्योरिटी है उसको पुख्ता किया जाए, क्योंकि किसी भी वक्त Ukraine से अगर आगे युद्ध बढ़ता है Europe की तरफ तो ये सबसे पहले अफेक्टेड होंगे। तो ये चार देश बहुत जोर लगा रहे हैं जो नेटो के मेंबर हैं कि वहां पर जो है डिफेंसेस को पुख्ता किया जाए, अमेरिका और सैनिक और साजो सामान वहां भेजे। तो उनका कहना है कि जो पोस्चर है, जो अब तक डिटरेंस पोस्चर था, उसको अभी डिफेंसिव पोस्चर में बदली कर दिया जाए। ये एक मिलिट्री टर्म्स हैं, अर्थ सिर्फ ये है सीधे शब्दों में कि वहां और ज्यादा इक्विपमेंट लगाया जाए, और ज्यादा मिसाइल्स तैनात की जाए और और सैनिक वहां भेजे जाएं। दूसरा बड़ा मुद्दा जो रहेगा वो है Ukraine की सुरक्षा का, इस लड़ाई का, कि Ukraine को और कितना साजो सामान अवेलेबल किया जाए, कि उन्हें क्या देना है, किस टेक्नोलॉजी का देना है, कितना एडवांस देना है और कितना साजो सामान देना है। दूसरी बात, इसको Ukraine में पहुंचाना कैसे है। देखिए, अभी Ukraine का जो है समुद्री तट से बिल्कुल रूस ने काट दिया है, किसी भी तरह से कोई सामान समुद्री तट से एंटर नहीं हो सकता, चाहे वो सी ऑफ अजोव हो, चाहे वो ब्लैक सी हो, दोनों तरह से रूस ने, रूसी नेवी ने बिल्कुल ब्लॉकेड कर दिया है Ukraine का, किसी भी तरह से वहां से कुछ साजो सामान नहीं आ सकता। एयर पहले ही वो खत्म कर चुके हैं, कोई भी एयरपोर्ट पे अभी कोई जहाज लैंड नहीं कर सकता Ukraine में बिना रशियन इंटरवेंशन के। या तो उनके कब्जे में है वो, या उन्होंने उनको बिल्कुल बर्बाद कर दिया है कि वो इस काबिल नहीं है कि वहां जहाज लैंड कर सकें। सो सिर्फ एक तरीका है अंदर इक्विपमेंट भेजने का, वो है लैंड रूट, चाहे वो ट्रेन से भेजें, चाहे वो बड़ी बड़ी गाड़ियों से भेजें, और इन दोनों पे रूस की नजर रहेगी, जो उन्हें कभी भी किसी भी वक्त प्रिसिशन गाइडेड मिसाइल से टारगेट कर सकता है। दूसरा बड़ा जो जो तीसरा जो बड़ा सवाल जो डिस्कस होगा इस नेटो मीटिंग में, वो है पोलैंड का।
पोलैंड के दो इश्यू हैं। पहला इश्यू उनका है, वो बोल रहे हैं कि किस तरह की शांति सेना भेजी जाए Ukraine में, ताकि जो वो एड भेज रहे हैं उस जो लोग उसमें इन्वॉल्व हैं उनको बचाया जा सके। लेकिन नेटो की इस पोलैंड की इस मांग को अमेरिका ने सिरे से खारिज कर दिया है। अमेरिका ने क्लियर कर दिया है कि कोई भी अमेरिकन सैनिक ऐसी किसी पीस कीपिंग मिशन में इन्वॉल्व नहीं होगा। और मेरा ये मानना है कि नेटो के बाकी बचे कुछ देश भी इस पर मोहर लगा देंगे, पोलैंड की इस मांग को स्वीकार नहीं किया जाएगा। दूसरा इशू पोलैंड का है कि जो रिफ्यूजीज आ रहे हैं, अभी 2.2 मिलियन रिफ्यूजीज जो हैं, 22 लाख रिफ्यूजीज पोलैंड के अंदर दाखिल हो चुके हैं। उनका खाना पीना, रहना सहना, एजुकेशन, हर चीज का खर्चा भी पोलैंड उठा रहा है।
हम्म।
लेकिन United Nations High Commission for Refugees UNHCR भी इसमें काफी बड़ी तादाद में बड़े तरीके से इसमें इन्वॉल्व है। काफी फॉरेन एड आ रही है, millions and millions of dollars वहां आ रहे हैं। लेकिन पोलैंड बोल रहा है कि उसकी अर्थव्यवस्था पे इसका बहुत बुरा असर पड़ रहा है।